अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. दोस्तों, गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है और हमारी स्किन जो है वो सेंसिटिव होती है और जो हमारी बॉडी के पार्ट्स खुले हुए होते हैं, जैसे जिसमें अमूमन चेहरा और हाथ पाँव होते हैं, वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हो जाते हैं और sun burn भी हो जाता है और कभी-कभी तो ये प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि आपको इसके लिए कोई मेडिसिन वगैरह लेनी पड़ती है। तो अब आपको कोई मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं,
क्योंकि जो रेमेडी आज हम बना रहे हैं वो sun burn के लिए ही है। तो फ्रेंड्स, इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगी हल्दी एक टेबल स्पून, और इसके अलावा हमें चाहिए दही। तो दही बिल्कुल पतला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा हमें गाढ़ा दही चाहिए। और टमाटर, ये मैंने एक टमाटर में से दो पीस कर लिए थे इसके। और फ्रेंड्स, ये है ऑरेंज पाउडर। तो फ्रेंड्स, ये ऑरेंज पाउडर मैंने ऑरेंजेस के सीज़न में बना के सेव कर लिया था और इसकी एक मैंने वीडियो भी बनाई थी, वो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो ये ऑरेंज पाउडर मैंने ले लिया है तकरीबन डेढ़ डेढ़ टीस्पून। और इसमें हम ऑरेंज पाउडर और दही को भी शामिल करेंगे। और फ्रेंड्स, इसको हमें जो है ज़रा थोड़ा गाढ़ा ही पेस्ट बनाना है। और अगर आपको लगे कि ये दही इसके अंदर कम है तो आप इसके अंदर थोड़े से ड्रॉप्स दूध के भी डाल सकते हैं, तो आप इसके अंदर वो शामिल कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये देखें, मैंने इसको बिल्कुल अच्छे तरह से पेस्ट बना लिया है इसका। और अब हमारा काम शुरू होगा, असल काम जो है हमारा अब शुरू होगा। तो ये टमाटर जो है इसके ऊपर हम ये लगाएंगे सारा पेस्ट और हमें अपनी स्किन के ऊपर इसको अप्लाई करना है। मैं आपको हाथ पर लगा कर दिखाऊंगी और आप चाहें तो इसको हाथ पर, पैर, पैरों पर और फेस पर, नेक पे अच्छी तरह से इसको लगाइएगा। तो फ्रेंड्स, ये गर्मियों के लिए ज़बरदस्त ये रेमेडी है, जो हमारी स्किन जो है बहुत ज़्यादा रेडनेस आ जाती है उसके अंदर और झुलस सी जाती है स्किन गर्मियों में स्पेशली, तो ये उसके लिए बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है ये। और टमाटर जो है ये jhulsihuiskin के लिए बेस्ट है। इससे स्किन जो है आपकी इतनी अच्छी हेल्दी और शाइनी हो जाएगी। और ये इसका जो जूस है इसको थोड़ा सा प्रेस करके आप इसको रब करिएगा ताकि इसका जो जूस है वो भी थोड़ा सा निकल जाए अच्छे तरीके से और आपकी स्किन के लिए बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा फ्रेंड्स ये। और साथ ही इसमें जो हमने दही ऐड किया है उसमें लैक्टिक एसिड होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं फ्रेंड्स। और हमारी स्किन जो है उससे बहुत मॉइस्चर हो जाएगी और ड्राइनेस ख़त्म होगी उससे हमारी। और हल्दी जो है उससे हमारी स्किन का रंग जो है वो निखर जाएगा। रंग निखारने के लिए हल्दी बहुत ज़बरदस्त होती है। तो फ्रेंड्स, आप इसको लगाकर अच्छी तरह से और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दिएगा और थोड़ी देर बाद 10-15 मिनट के बाद आप इसको सादे पानी से वॉश कर लीजिएगा तो आपको अलग ही फ़र्क नज़र आएगा। तो आप फ्रेंड्स ये देखें फ्रेंड्स, स्किन की टोन बिल्कुल चेंज हो चुकी है, कितने ज़बरदस्त रिज़ल्ट्स हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।